Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों, वीडियो में हम बात करने वाले हैं bholaa के डे टू की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन प्रेडिक्शन के बारे में। डे वन पर ऑफिशियल कितना आया, डे टू पर कितना लेकर आ सकती है, और साथ साथ हम बात करने वाले हैं कि bholaa की जो भाई इतनी लो कलेक्शंस आ रही हैं उसका मेन रीजन क्या है। सबसे पहले मैं बताता हूं कि bholaa का डे वन पर ऑफिशियल कलेक्शन आया ग्यारह करोड़ प्लस, मतलब साढ़े ग्यारह करोड़ के आसपास आया, साढ़े ग्यारह करोड़ से कम है, ग्यारह करोड़ बीस लाख आया है I think. अब बात करते हैं भाई आज कितना आएगा, उससे पहले हम चर्चा करेंगे भाई मेन मुद्दे के ऊपर कि क्या भाई रीमेक एक्सपोज हो चुके हैं, पब्लिक ने नकार दिया है, क्या वो रीमेक नहीं देखना चाहते। अब कुछ लोग बोलेंगे अगर रीमेक नहीं देखना चाहते तो भाई साहब दृश्यम टू कैसे बम्पर हिट हुई थी। दृश्यम टू इस वजह से हिट हुई थी कि भाई वो जो है एक फ्रेंचाइजी फिल्म थी और दूसरा वो हिंदी में नहीं थी, ओरिजिनल लैंग्वेज उसकी मलयालम थी, पब्लिक ने उसको नहीं देखा था। अब कैथी जो है यूट्यूब के ऊपर फ्री में पड़ी हुई है, पब्लिक ने भर भर के देखा है और लॉकडाउन में तो इस फिल्म को लोग चाट कर खा गए हैं। अब दूसरा रीजन भाई देखो, मैं आपको बताऊं, पहले दिन भी bholaa का ग्यारह करोड़ आया और दूसरे दिन जो आ रहा है वो भी कम नहीं है। उसका रीजन मैं बताता हूं, ये जो इतना कलेक्शन कर रही है ना, ये भी सिर्फ और सिर्फ ajay devgn की वजह से कर रही है कि उन्होंने इस फिल्म का जो एक्सपीरियंस है और बढ़ा दिया है और एनहांस कर दिया है, इस फिल्म को और बेटर ही बनाया है, एक बिरयानी वाले सीन को छोड़कर, बल्कि उस फिल्म को खराब नहीं करा। यही रीजन है कि bholaa इतना भी कलेक्शन लेकर आ रही है। अब देखो मैं आपको बताता हूं, जब bholaa का टीजर आया था तो पब्लिक क्या सोच रही थी, bholaa डे वन पर तीस करोड़ लेकर आएगी। फिर उसके बाद जब ट्रेलर आता है एकदम से लोग आए पच्चीस पर, कोई आया बाईस पर, बीस पर, पंद्रह पर। भाई पंद्रह करोड़ तो हंस के कह रहे थे कि bholaa कैसे भी करके लेकर आएगी। और मैंने भी जो प्रेडिक्शन वीडियो बनाया था उसमें बताया था bholaa कैसे भी करके पंद्रह लेकर आएगी, एनी how लेकर कितना आई, ग्यारह करोड़। तो पब्लिक अब चाहती है कि रीमेक बनना बंद हो। भाई रीमेक भी अब पब्लिक नहीं देखना चाहती और ये जो कलेक्शन आए हैं ना, ये भी पब्लिक इसी वजह से देख रही है, जा रही है कि भाई कुछ नया ऐड किया है ajay devgn ने। अगर कुछ नया ऐड नहीं किया होता ना तो bholaa पांच करोड़ भी नहीं लेकर आती, अगर कट कॉपी पेस्ट कर देते तो। ये कहना चाहूंगा। और डे टू की जो प्रेडिक्शन आ रही है वो आ रही है आठ से साढ़े आठ करोड़ रुपए, कुछ ज्यादा डाउन नहीं है। वीकेंड कल स्टार्ट होगा, मींस सैटरडे संडे आएगा, उतना तो आएगा जितना ये डे वन पर लेकर आई है। पर क्या ये इनफ है? इतना ज्यादा प्रमोशन किया गया, इतने अच्छे स्केल पर बनाई गई, जो भी फिल्म देखकर आ रहा है उसको बुरी तो नहीं लगी, उसने बोला है हाँ अच्छी है, तुम देख सकते हो, बट पब्लिक जाना ही नहीं चाह रही थिएटर। सबसे मेन मुसीबत ये है। तो भाई रीमेक एक्सपोज हो चुका है, अब हर मेकर को सोचना होगा रीमेक ना लेकर आए, ओरिजिनल पर काम करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। बाकी आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि भाई मेरे को बहुत पसंद आई है bholaa, आपको कैसी लगी और ये कलेक्शन क्या जस्टिफाई करते हैं bholaa के ट्रीटमेंट के साथ, वो बताएं कमेंट बॉक्स में। Thanks for watching.